हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse, Madhyapradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे Madhyapradesh WeeklyCurrentaffairs यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर की, जिसमें हम चर्चा करेंगे 10 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए उनके बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपको सभी प्रतियोगी परीक्षाओं यानी फॉर ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें टॉप 40 से ज़्यादा क्वेश्चन लिए गए हैं, साथ ही इनसे रिलेटेड जो भी फैक्ट हुए हैं उनके बारे में भी चर्चा की गई है। वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में किस जिले में विद्युत मित्र योजना शुरू हुई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। हाल ही में ग्वालियर जिले में विद्युत मित्र योजना शुरू की गई है। दोस्तों इस योजना में स्व सहायता समूह की पंजीकृत महिलाओं को जोड़ा गया है। इसके तहत बकाया बिजली बिल वसूलने के लिए अनुबंधित किया गया है। इस बिल में महिलाओं को भाभी जी का नाम दिया गया है और यह योजना विद्युत मित्र योजना ग्वालियर से शुरू हुई है। बात आई है ग्वालियर की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे मध्यप्रदेश की ये है ग्वालियर की स्थिति। बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो प्राचीन काल में इसे गोपांचल के नाम से जाना जाता था। मध्यप्रदेश राजस्व, मध्यप्रदेश महालेखाकार कार्यालय और मध्यप्रदेश आबकारी विभाग का मुख्यालय भी ग्वालियर में ही है। मोहम्मद गौस का मकबरा, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि और तानसेन का मकबरा ये ग्वालियर में ही स्थित है। एशिया का प्रथम शारीरिक परीक्षण महाविद्यालय भी ग्वालियर में ही बनाया गया है। विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय 2008 में इसकी स्थापना की गई थी। ग्वालियर के किलों को किलों का रत्न के नाम से जाना जाता है। सोन चिड़िया के लिए घाटीगांव अभ्यारण्य बनाया गया है और तेली का मंदिर द्रविड़ शैली में बनाया गया है, जो उत्तर भारत का एकमात्र मंदिर है और ये भी ग्वालियर में ही स्थित है। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की बात की हमने ग्वालियर के बारे में, आपको याद रखना है, आपके एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय इंस्टीट्यूट ने त्वचा कैंसर के इलाज की खोज की है? तो दोस्तों ये है आईआईएससी। आईआईएससी ने हाल ही में जो एक भारतीय इंस्टीट्यूट है इसने त्वचा कैंसर के इलाज की खोज की है। आईआईएससी ने चुंबकीय नैनो फाइबर वाली नॉन इन्वेसिव बैंडेज विकसित की है। यह ट्यूमर सेल्स में गर्मी नियंत्रित करेगी। दोस्तों बात आई है आईआईएससी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसका full form Indian Institute of Science होता है। इसको स्थापना 1909 में की गई थी। इसके फाउंडर थे जमशेदजी टाटा और कृष्ण राजा वाडियार। इसके जो हाल ही में डायरेक्टर हैं वह गोविंदन रंगराजन है और हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। तो आपको इतना आईआईएससी के बारे में याद रखना है और इसने त्वचा कैंसर के इलाज की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाँद हमसे बातें करता है उपन्यास किस देश के पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है? तो यह है बांग्लादेश। हाल ही में बांग्लादेश के पाठ्यक्रम में भारत की एक कृति जिसका नाम है चाँद हमसे बातें करता है, यह उपन्यास पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। दोस्तों आपको बता दें, यह पाठ्यक्रम महाराष्ट्र के औरंगाबाद के उर्दू साहित्यकार और समीक्षक नूरुल हसनैन के उपन्यास को पढ़ाया गया है। यह उपन्यास प्रेम की भाषा को समझाता है और इसी को हाल ही में बांग्लादेश ने अपनाया है। बात आइए बांग्लादेश की, आपको मैप में बांग्लादेश की लोकेशन के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है बांग्लादेश, भारत का पड़ोसी देश है। इसका जो गान है वह अमार सोनार बांग्ला है, जिसे रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। दोस्तों इसी की जो स्वतंत्रता है वह 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को घोषित की गई थी पाकिस्तान से। यहाँ की जो राजधानी है वह ढाका है। राष्ट्रपति अब्दुल हमीद है, प्रधानमंत्री शेख हसीना है और हाल ही में जो मुद्रा है यहाँ की वह बांग्लादेशी टका है, जिसे हम बीडीटी के नाम से भी जानते हैं। तो ये बांग्लादेश के इंपॉर्टेंट फैक्ट हुए, आपको इनमें से एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रामविलास पासवान का निधन हुआ, ये किस पार्टी के प्रमुख थे? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है लोक जनशक्ति पार्टी। लोक जनशक्ति पार्टी के रामविलास पासवान प्रमुख थे, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई है। दोस्तों यह चौहत्तर वर्ष के थे और हाल ही में ये मध्य प्रदेश भारत में उपभोक्ता मामले के मंत्री भी थे। तो आपको इनके बारे में इतना याद रखना है, ये लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड अथॉरिटी के अनुसार किस देश की सब्जी में घातक मेटल्स की मात्रा सबसे अधिक पाई गई है? तो दोस्तों ये हमारा मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश की जो सब्जियां हैं उनमें सबसे ज्यादा घातक मेटल्स की मात्रा पाई गई है। दोस्तों 25% तक मेटल की मात्रा मध्यप्रदेश की सब्जियों में पाई गई है। वहीं दूसरे स्थान पर है छत्तीसगढ़ और तीसरे स्थान पर है बिहार। दोस्तों इस जो सब्जियों में मात्रा पाई गई है घातक मेटल्स की, उसमें लेड की सबसे ज्यादा मात्रा पाई गई है। देश में पांच जोन में बांटकर कई नमूने लिए गए थे और उन्हीं में यह जो हाल ही में रैंकिंग जारी की गई है यह फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड अथॉरिटी के द्वारा जारी की गई है। बात आई है फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड अथॉरिटी यानी एफ एस एस ए आई की, तो आपको इसके बारे में बता दें इसकी स्थापना 2011 में की गई थी। हेडक्वार्टर दिल्ली में है। जो हाल ही में चेयरपर्सन है वो है रीता और जो चेयर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वह अरुण सिंघल है। तो आपको इतना एफ एस एस ए आई के बारे में यानी फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड अथॉरिटी के बारे में याद रखना है। बात आई है मध्यप्रदेश की, तो आपको इसके बारे में बता दें मध्यप्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। राजधानी है भोपाल। हाल ही में जो गवर्नर है वह आनंदीबेन पटेल हैं और दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर है। जो मुख्यमंत्री हैं वह शिवराज सिंह चौहान है, भाजपा से है। विधानमंडल की सीटें 230 हैं और राज्यसभा की 11 सीटें। वहीं लोकसभा की बात की जाए तो कुल उनतीस सीटें मध्यप्रदेश में। लोकेशन आप देख पा रहे होंगे भारत में मैप में, ये है मध्यप्रदेश। अब बात करते हैं मध्यप्रदेश में दिए जाने वाले प्रमुख पुरस्कारों की, तो कालिदास शिखर सम्मान, तानसेन सम्मान, लता मंगेशकर पुरस्कार, शरद जोशी सम्मान और कुमार गंधर्व पुरस्कार ये मध्यप्रदेश में दिए जाते हैं। बात करते हैं मध्यप्रदेश के उद्यान की, तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, पेंच पेंच, पन्ना, सतपुड़ा और बनभार यहाँ के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान हैं। जलप्रपात की बात की जाए तो चचाई, बहुटी, धुआंधार, कपिलधारा और दुग्धधारा यहाँ के प्रमुख जलप्रपात हैं। वहीं बांध की बात की जाए बांधों की तो मध्यप्रदेश में बरगी बांध है, राजघाट बांध है, बाणसागर बांध है, तवा बांध है, गांधी सागर बांध है और बरना बांध है। तो आपको इतने जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं आपको मध्यप्रदेश से पूछे जा सकते हैं, याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में जोशुआ चेप्टेगेई ने 10,000 मीटर रनिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है? तो दोस्तों ये है युगांडा के। युगांडा के जोशुआ चेप्टेगेई ने 10,000 मीटर रनिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड हाल ही में तोड़ा है। 10,000 की जो मीटर रनिंग है इनने सिर्फ 26 मिनट 11 सेकंड में पूरी की है। 15 साल पुराना रिकॉर्ड जो 26 मिनट 17 सेकंड था इसे ब्रेक कर दिया है। तो आपको याद रखना है जोशुआ चेप्टेई है जिन्होंने 10,000 मीटर रनिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है और ये युगांडा के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी महिला वनडे रैंकिंग में पहला स्थान किसे दिया गया है? तो ये है मेगलिन, ये ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं, इन्हें आईसीसी महिला वनडे रैंकिंग में पहला स्थान दिया गया है। वहीं बात की जाए सेकंड की तो स्टेफनी टेलर, ये वेस्ट इंडीज की रहने वाली हैं, इन्हें द्वितीय स्थान, और एलिसा हेली, इन्हें तीसरा स्थान दिया गया है और ये भी ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं। वहीं बात की जाए भारत की ओर से तो भारत की ओर से फोर्थ स्थान पर मौजूद है स्मृति मंधाना। यह रैंकिंग जो जारी की गई वह आईसीसी के द्वारा की गई है। दोस्तों बात आई है आईसीसी की तो आपको इसके बारे में जरूर बता दें। आईसीसी का full form international cricket council होता है। इसका जो मोटो है वह क्रिकेट फॉर गुड है। स्थापना की गई थी 15 जून 1909 में। मुख्यालय दुबई यूएई में है। जो चेयरपर्सन है, जो हाल ही में एक्टिंग चेयरपर्सन है वह इमरान ख्वाजा है और जो सीईओ है वह मनु साहनी है। ये एक भारतीय हैं। तो आपको इतना याद रखना है आईसीसी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार हाल ही में किसे दिया गया है? तो दोस्तों साहित्य का नोबेल पुरस्कार लुइस ग्लूक को दिया गया है। दोस्तों लुइस ग्लूक यूएसए के रहने वाले हैं और इन्हें साहित्य का नोबेल दिया गया है। ये एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गार्डियन की टॉप 60 फुटबॉलर लिस्ट में हाल ही में एकमात्र जो भारतीय शामिल किए गए हैं वह कौन है? तो ये है यमनाम। यमनाम जो एक भारतीय फुटबॉलर हैं, इन्हें गार्डियन की टॉप 60 फुटबॉलर लिस्ट में शामिल किया गया है और ये एकमात्र भारतीय हैं इस लिस्ट में शामिल होने वाले। आपको बता दें ये मणिपुर के रहने वाले हैं और ये भारतीय टीम में डिफेंडर के रोल अदा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शांति पुरस्कार नोबेल का किसे दिया गया है, यानी who has recently awarded to the Nobel peace prize. तो ये है W F P, W F P यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को हाल ही में नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों यूएन की यह एक संस्था है और यह दुनिया भर में भूख के खिलाफ लड़ाई करती है। बात करते हैं डब्ल्यू एफ पी की, तो आपको इसकी फुल फॉर्म बता दें, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम होता है। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1961 में की गई थी। हेडक्वार्टर रोम इटली में है और जो हाल ही में हेड है वह डेविड वेस्ली है। तो आपको इतना डब्ल्यू एफ पी के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian football association Salt Lake का नाम किस मेट्रो स्टेशन का रखा गया है? तो दोस्तों कोलकाता में एक मेट्रो स्टेशन का नाम Indian football association Salt Lake के नाम पर रखा गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्री प्लांटेशन पॉलिसी कहाँ लाई गई है? तो ये है दिल्ली। हाल ही में दिल्ली में ट्री प्लांटेशन पॉलिसी लाई गई है। दोस्तों बात आई है दिल्ली की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है दिल्ली जो भारत की राजधानी है। इसकी जो, जो राजधानी घोषित की गई थी 1911 में बनाई गई थी। उपराज्यपाल यहाँ के अनिल बैजल हैं, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आप पार्टी से हैं। जो राजकीय पशु है नीलगाय है और राजकीय पक्षी गौरैया है। यहाँ पर लोकसभा की कुल सात सीटें हैं और राज्यसभा की कुल तीस सीटें हैं। तो आपको इतना दिल्ली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली स्वदेशी एंटी, दोस्तों यहाँ पे आंटी नहीं, यहाँ एंटी है, एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है? तो दोस्तों ये है रुद्रम। देश की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम रुद्रम है। इसे डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है। सुखोई लड़ाकू विमान से इसे लॉन्च किया गया था। यह मिसाइल किसी भी सिग्नल या रेडिएशन को नष्ट कर सकती है। दोस्त दोस्तों 250 किलोमीटर तक यह radar system, communication network, defence system को नष्ट कर सकती है। भारत ने पिछले 35 दिन में लगभग 10 से ज्यादा अलग तरह की मिसाइलों का परीक्षण किया है। दोस्तों इसी में स्मार्ट टॉर्पीडो भी शामिल है और इसी के साथ यह भी एक मिसाइल है जो रुद्रम नाम की है। यह एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको एक्स्ट्रा बता दिया कि 35 दिन में लगभग 10 अलग अलग तरह की मिसाइलें भारत ने लॉन्च की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 10 अक्टूबर को प्रतिवर्ष विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस यानी world mental health day celebrate किया जाता है। इस बार इसकी थीम थी मेंटल हेल्थ फॉर ऑल और इस दिवस की शुरुआत यानी विश्व मानसिक दिवस की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा की गई थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको अलग से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन के द्वारा नई पीढ़ी के 10 सुपर स्टार में कौन भारतीय चुनी गई है, वह महिला कौन है? तो दोस्तों ये है मानसी जोशी। मानसी जोशी को टाइम मैगजीन के द्वारा पीढ़ी की 10 सुपरस्टार में चुनी गई हैं और ये एकमात्र भारतीय हैं जो टाइम मैगजीन की इस लिस्ट में चुनी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्वामित्व योजना की शुरुआत की है? तो ये है नरेंद्र मोदी जी। नरेंद्र मोदी जी के द्वारा स्वामित्व योजना की शुरुआत की गई है। दोस्तों इससे ग्रामीण भारत को बड़ा सकारात्मक परिवर्तन आएगा। इसके अंतर्गत छह दशमलव छह दो लाख गांवों के लोगों को प्रॉपर्टी कार्ड दिए जाएंगे। ये योजना पहले भी लॉन्च की गई थी, लेकिन हाल ही में यह फिर से शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रत्येक वर्ष 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम थी my voice our equal future. ये इस बार बालिका दिवस यानी इंटरनेशनल गर्ल्स डे की थीम थी। आपको बता दें 2012 से इस दिवस की शुरुआत की गई थी। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे 24 जनवरी को मनाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन खिताब हाल ही में किसने जीता है? तो ये है राफेल नडाल। राफेल नडाल ने फ्रेंच ओपन खिताब जीता है। वहीं बात की जाए फीमेल की, तो फीमेल में एगा सेटो सबोटेक ने फ्रेंच ओपन खिताब 2020 जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में बैटरी वाले वाहनों को कर मुक्त किया गया है? तो यह है दिल्ली। दिल्ली में बैटरी वाले वाहनों को कर मुक्त किया गया है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है दिल्ली में सबसे ज्यादा प्रदूषण होता है, इसीलिए बैटरी वाले वाहनों को ज्यादा कर मुक्त दिया जा रहा है ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा बैटरी वाहन चलाएं और जिससे दिल्ली का प्रदूषण भी कम होगा और जो भी है ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी अच्छा एक संकेत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अर्थशास्त्र में नोबेल से अब नवाजा गया है? तो दोस्तों ये है पॉल आर मिलग्राम और रॉबर्ट बी विल्सन। इन दोनों को हाल ही में नोबेल के अर्थशास्त्र के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, अभिजीत बनर्जी 2019 में चुने गए थे नोबेल के अर्थशास्त्र अवार्ड के लिए और ये एक भारतीय थे, तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन जाता है। साथ में 2020 में इन दोनों व्यक्तियों को दिया गया है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक के साथ दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। दोस्तों नीलामी सिद्धांत के सुधार के लिए नई पॉलिसी स्वरूप के लिए इन दोनों को अवार्ड दिया गया है। बात आई है नोबेल शांति पुरस्कार की, तो आपको इसके बारे में हम जरूर बता दें। नोबेल शांति का या नोबेल जो आविष्कार है उसकी स्थापना अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल के नाम पर की गई है, जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। दोस्तों पहला अवार्ड 1901 में दिया गया था। भारत की ओर से जो पहला अवार्ड दिया गया था वह रविन्द्रनाथ टैगोर को दिया गया था। और दोस्तों पीस प्राइज जो नोबेल शांति पुरस्कार का नोबेल का शांति पुरस्कार है वह नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। और बाकी जो अर्थशास्त्र, रसायन या चिकित्सा के क्षेत्र में जो भी अवार्ड दिए जाते हैं वह स्वीडन के द्वारा दिए जाते हैं। तो ये इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको नोबेल पुरस्कार के बारे में याद रखना है। मैंने एक ही जगह सारे नोबेल पुरस्कार की डिटेल आपको बता दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विजय राजे सिंधिया की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो दोस्तों इनकी सौवीं जयंती हाल ही में मनाई गई है और इनकी जयंती पर प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा सौ रुपए का सिक्का जारी किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है अपने आप में छोटा सा, तो आपको याद रखना है विजय राजे सिंधिया की सौवीं जयंती मनाई गई और सौ सौ रुपए का सिक्का जारी किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में कितने राज्यों में कुल चवालीस पुलों को एक साथ शुरू किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है कुल सात राज्यों में। देश के कुल सात राज्यों में एक साथ चवालीस पुलों को शुरू किया गया है और इसका उद्घाटन हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है। अब ये चवालीस पुल किन किन राज्यों में बनाए गए हैं तो आपको इनके बारे में जानकारी दे दें। तो जम्मू कश्मीर में कुल आठ, लद्दाख में आठ, हिमाचल प्रदेश में दो, पंजाब में चार, सिक्किम में आठ, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश में चार चार पुल बनाए गए हैं। दोस्तों खास बात यह है कि इन सभी पुलों को बीआरओ के द्वारा बनाया गया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है।
Next question is what position has been India got in the commitment of reducing inequality index, यानी कमिटमेंट ऑफ रिड्यूसिंग इनइक्वलिटी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो दोस्तों भारत को इस लिस्ट में एक सौ उनतीसवां, वन टू नाइनवा स्थान दिया गया है। ये लिस्ट में जो पहला स्थान है वह नॉर्वे को मिला है। तो आपको इस लिस्ट के बारे में इतना ही याद रखना है, भारत को एक सौ उनतीसवां स्थान दिया गया है रिड्यूसिंग इनइक्वलिटी के सूचकांक लिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी सरकारी स्कूलों को डिजिटल करने वाला देश का एकमात्र राज्य कौन सा है? तो यह है केरल। केरल देश का एकमात्र राज्य बन गया है जिसने सभी सरकारी स्कूलों को डिजिटल कर दिया है। राज्य के लगभग 16,000 सरकारी स्कूलों को तीन लाख चौहत्तर हजार दो सौ चौहत्तर IT उपकरण के साथ जोड़ा गया है, जिसमें लैपटॉप, स्पीकर, प्रोजेक्टर आदि शामिल है। तो ये ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है केरल। आइए बात करते हैं केरल के इंपोर्टेंट फैक्ट और इसकी लोकेशन के बारे में। तो दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे भारत की मैप में ये है लोकेशन केरल की। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ के जो गवर्नर वह आरिफ मोहम्मद खान है। मुख्यमंत्री पिनराई विजयन है। यहाँ राज्यसभा की कुल 9 और लोकसभा की कुल 20 सीटें हैं। तो आपको इतना केरल के बारे में याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, यूएन के द्वारा घोषित आपदा न्यूनीकरण हेतु दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों 13 अक्टूबर को यूएन के द्वारा आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है, यानी when the when is the day for disaster reduction declared by the union, यानी 13 अक्टूबर को यह दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें उन्नीस सौ नवासी से यानी 1989 से यूएन के द्वारा इस दिवस की शुरुआत की गई थी। इस, इस बार जो 2020 में इसकी थीम रखी गई है वह डिजास्टर रिस्क गवर्नेंस, ये थीम रखी गई है 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोभा नायडू हाल ही में निधन हुआ, ये किस डांस से संबंधित है? तो दोस्तों ये कुचिपुड़ी की एक बेहतरीन डांसर थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। आपको बता दें पद्मश्री से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है और ये चौसठ वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कुछ और अन्य नृत्य के बारे में, तो आपको इनके बारे में बता दें। मोहिनी अट्टम यह केरल का फेमस डांस है। कथक यह उत्तर प्रदेश का फेमस डांस है। और मणिपुरी जैसा कि आप नाम से देख पा रहे होंगे यह मणिपुर का एक फेमस डांस है। तो आपको इतना इन चारों डांसों के बारे में याद रखना है। और शोभा नायडू जो कुचिपुड़ी डांसर थी इनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ ए ओ के 75 साल पूरे होने पर मोदी जी के द्वारा कितने रुपए का सिक्का जारी किया गया है? तो 75 रुपए का सिक्का एफ ए ओ के 75 साल पूरे होने पर मोदी जी के द्वारा जारी किया गया है। दोस्तों अब ये एफ ए ओ है क्या, आपको इसके बारे में बता दें तो इसका पूरा नाम फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन होता है। इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 में की गई थी। हेडक्वार्टर रोम इटली में है और जो हेड है वह डोंग्यू है। तो आपको इतना एफ ए ओ के बारे में याद रखना है और ये भी याद रखना है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इसके 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में 75 रुपए का सिक्का जारी किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएम हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी को व्हाट्सएप पर उपलब्ध कराने वाला राज्य कौन सा है? तो यह दोस्तों हमारा प्यारा मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश में सीएम हेल्पलाइन जो एक सौ इक्यासी है इसको व्हाट्सएप पर भी उपलब्ध कराया गया है। आपको अगर व्हाट्सएप का नंबर चाहिए तो मैं आपको बोल रहा हूं, आप नोट कर सकते हैं, seven double five two double five double five eight two, ये व्हाट्सएप नंबर है मध्यप्रदेश में सीएम हेल्पलाइन का। यानी अब इस व्हाट्सएप के द्वारा भी आप सीएम हेल्पलाइन की मदद ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल जीवन बीमा शुरू करने कंपनियों को किसने आदेश दिए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है इरडा। आईआरडीए के द्वारा सरल जीवन बीमा शुरू करने के लिए कंपनियों को निर्देश दिए गए हैं। दोस्तों यह बी, जो बीमा पॉलिसी है सभी कंपनियों को जारी कर, जारी करनी पड़ेगी 2021 जनवरी से। तो आपको याद रखना है सरल जीवन बीमा इरडा के द्वारा सभी कंपनियों को आदेश दिए गए हैं। अब ये आईआरडीए या इरडा है क्या, आपको इसके बारे में बता दें। पहले तो इसका फुल फॉर्म जानते हैं, तो इसका फुल फॉर्म होता है insurance regulatory and development authority, और हिंदी में कहा जाए तो भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। इसका जो हेडक्वार्टर है वह हैदराबाद में है और चेयरपर्सन सुभाष चंद्र खुंटिया है। तो आपको इतना आईआरडीए के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम ऑस्कर विजेता जिनका हाल ही में निधन हुआ ये कौन है? तो दोस्तों ये है भानु अथैया। भानु अथैया ये प्रथम भारत की ऑस्कर विजेता थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों यह इक्यानवे वर्ष की थी। इन्हें उन्नीस सौ बयासी में रिलीज गांधी फिल्म के लिए ऑस्कर अवार्ड दिया गया था। ये एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर थी और गांधी फिल्म के लिए ही इन्हें कॉस्ट्यूम डिजाइन करने के लिए यह अवार्ड दिया गया था। दोस्तों इन्होंने बहुत सी फिल्मों में जो है कॉस्ट्यूम डिजाइन की है जिसमें लगान भी आती है। तो आपको इतना याद रखना है, भानु अथैया जो एक ऑस्कर विजेता थी भारत की पहली, वो उनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रत्येक 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें इसकी जो शुरुआत है वह यूएन के द्वारा की गई थी। यूएन ने 2030 तक विश्व को भुखमरी से दूर रखने का वादा किया है। दोस्तों 2020 में जो इसकी थीम रखी गई है आपको इसके बारे में बता दें तो थीम है grow nourish sustain together our action are our future. ये थीम रखी गई 2020 में विश्व खाद्य दिवस यानी वर्ल्ड फूड डे की। आपको बता दें यूएन और एफएओ के द्वारा संयुक्त रूप से 1945 में यह दिवस की शुरुआत की गई थी और इस बार यानी 2020 में इसकी 75वीं वर्षगांठ मनाई गई है। तो आपको इतना विश्व खाद्य दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को पनडुब्बी बेची है? तो ये है म्यांमार। हाल ही में भारत ने म्यांमार को एक पनडुब्बी बेची है और जिसका नाम है सिंधु वीर। यह भारतीय नेवी में 1988 में शामिल की गई थी और अब भारत ने इसे म्यांमार को बेच दिया है। बात आई है म्यांमार की, तो आपको इसके बारे में बता दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है म्यांमार की। म्यांमार की जो राजधानी वह नेपिडो है। यहाँ के जो अध्यक्ष हैं वह विन माउंट है, यानी प्रेसिडेंट जो मिन यानी राष्ट्रपति बोले तो ये है विन माउंट। जो स्टेट काउंसलर हैं वह आंग सान सू की हैं और करेंसी है क्यात। तो आपको इतना म्यांमार के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एपीजे अब्दुल कलाम जी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो दोस्तों नवासीवीं जयंती एपीजे अब्दुल कलाम की हाल ही में मनाई गई है। आपको बता दें 15 अक्टूबर को ही विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है, जो एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। यह जन्म दिवस यूएन के द्वारा शुरू किया गया था एपीजे अब्दुल कलाम के बच्चों के प्रति प्रेम को देखते हुए। दोस्तों जैसा कि आपको पता है 2020 में इनकी नवासीवीं जयंती मनाई गई है। तो आइए कुछ एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट पर चर्चा करते हैं। यह भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था और मृत्यु 27 जुलाई 2015 में हो गई थी। दोस्तों इनके उपनाम है मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति। तो आपको इतना एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में याद रखना है। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बनते हैं इनके उपनाम से भी। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की है 10 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हुए उनके बारे में। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अगर आप कहीं से भी हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं, वहाँ से आप हमसे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट से भी जुड़ सकते हैं। आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो वहाँ इंस्टाग्राम पर हम टेलीग्राम पर हम इसकी पीडीएफ डालते हैं, तो आप वहां से जरूर जुड़िए। इसके अलावा और भी स्टडी मटेरियल मैं टेलीग्राम पर शेयर करता रहता हूं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।